पाफुल पीपल मेक प्लेसस पाफुल दोस्तों अमित्या एग्रिकल्चर में आपका स्वागत है अगर आप इस चैनल में नए हैं तो मेरे वीडियो को लाइक एंड सस्क्राइब जरूर करें और वीडियो को अंतर तक जरूर देखें क्योंकि आपके लिए बहुत ही बेश्ट कॉंटेंट है चलिए आपका ज़्यादा समय न लेते हुए टॉपिक इतर बढ़ते हैं 2010 को अंतर राष्टी जय विभित्ता बायो डाइवर्शिटी वर्ष की रूप में इसे सेलिब्रेट किया गया 2012 में अंतर राष्टी साहिकारिता वर्ष कॉपरेटिव वर्ष की रूप में इसे मनाया गया 2012 में फिर एक बागवानी वर्ष घोसित गोर्मेंट आफ इंडिया द्वारा इसे सेलिब्रेट किया गया 2015 में इसे अंतर राष्टी मिर्दा दिवस की रूप में इसे मनाया गया 2016 को अंतर राष्टी दलहनी वर्ष की रूप में इसे सेलिब्रेट किया गया चलिए हम अगले डे की तरफ बढ़ते हैं जो कौन कौन से डे किस किस दिन को किस किस डेट को मनाया जाते हैं पहला दिया गया है 15 मार्च यानि 15 मार्च विस उभुकता दिवस की रूप में मनाया जाता है यानि इसे World Consumers Rights Day की रूप में से celebrate किया जाता है ठीके दूसरा दिया है 21 March विस वन दिवस यानि International Day of Forest and World Poetry Day and International Color Day की रूप में भी इसे मनाया जाता है 21 March को ठीके और 30 March को राजिस्तान दिवस मनाया जाता है 30 March को क्या मनाते हैं? जाजिस्तान दिवस की रूप में मनाते हैं 5 June को बिश परयवरण दिवस की रूप में हम सभी लोग जानते हैं मनाते हैं और 12 जूलाई को बिश जनसंख्या दिवस की रूप में celebrate करते हैं 16 July को ICR दिवस यानि 16 July 1929 को ICR की इस्तापना हुई थे ऐफ सितंबर, ते क्रशें, इस फच्रोप में मनाते हैं, और 16 दिघं़ला को य मिरमें 2017-20 कि सिल्इबरेट करते हैं, का 3 दिसंबर को करेशी सिध्ष दिवस आइस आजशे द्वारा 3 दिसंबर तीन दिसम्बर 2017 को घोसत किया यानि इसे कब सेलिबिरेट करते हैं करसी सिच्छा दिवस की रूप में तीन दिसम्बर को ठीक है और चार दिसम्बर को करसी में महीला का योगदान दिवस की रूप में इसे सेलिबिरेट करते हैं ہालाओं का क्रिसी में कितना योगधान है इसे 4 दिसम्बर के रूप में इसे 7 करते हैं ऑर 23 दिसम्बर को हम हम सब颜ॉट करते हैं कीम्ट किसान取ave से ही relate करते हैं तो 33 संब को हम किसान दीवस की रूप में celebrate करते हैं अब हम आपको कुछ जो scientist है यानी scientist है उनको हम जानते हैं जैसे हमारे पहले scientist है पीटरो डी क्रिसेंजी इने हम फादर आफ yağ에게 जंदाता यानि फादर आफ एग खुर्णौमी और किन को जानते हैं पीठर डी क्रिसेंजी को फादर आफ पेड़ालोजी बीबी डाकू छैप को जानते हैं फादर आफ गोल्डिन डिवुलुशन डॉक्टर के ऐल चड़ा डॉ golden revolution इसको इंग्लिज में golden revolution के नाम से भी जानते हैं फादर आफ सुनहरी कियांती डॉक्टर क्याल चड़्ड़ा फादर आप तिलेज जैत्रो टूल को फादर आप जीरो टिलेज बीबी टिपलेट को जानते हैं यह बहुत इंप्रेंट फादर आप जीरो टिलेज जीबी और फादर आफ ऑर्गैनिक फार्मिंग फादर आफ ऑर्गैनिक फार्मिन तरप अलबट हो और अलबर्ट होवार्ड है फ़ादर आफ स्वाइल मैक्रोबायोजी मृदासूच न्जीव की आफ एण विजयनु ग्रेट की और क्रिसी रसायन बिग्यान को हम अच्छी तरीके से जानते हैं यानि जेवी लिबिंग और भी कुछ इसमें दी नहीं गई है इस पीडियाप में बट क्या है कि हम फादर आफ कि अफीडियों पढ़ा था मैंने फादर आफ सुपर राइस गूरुदेव सिंखck खुसको बताया था आपको गुर्देव सिंख खुसको और फादर आफ हाइबिर्ड राइस लौंग पिंग यान को बताया था मैंने भारत में हरीत कुरांती की जंदाता जो भारत में नाते हारिद करांती की जमदाता डॉक्टर नारमर इबोलांक को हम जानते हैं ठीक है जैथ्रो टूल ने एच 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 यानि होर्स होइं भाया या या बवाईंग से पूर्व जताई नामग पुस्ताल या इसको इंगलिस में जानी है यानि होर्स ह्य किसके द्वारा लिखी गई ती जेट्रो टूल के द्वारा लिखी गई थे जेट्रो टूल्स ने कौन सा टम्स तर्म्स दिया था यानि वीड सब्दों को इन्होंने दिया था सबसे पहली बार जेट्रो टूल्स ने और हम कुछ मुख बिटामिन्स हैं उनके लच्छन, कमी के लच्छन, बिटामिन्स उनके और साइंटिफिक नेम उनका क्या होता है जैसे पहला दिया गया है बिटामिन ए ते इसको हम रेटीनाल के नाम से भी जानते हैं इसकी कमी से रतोंदी नामक जीरोप्थैल्मिया नामक रोग हो जाता है इसका स्रोत क्या है मुकस्रोत लीवर, मचली, दूद, गाजर, पपीता, मेंगो, कोरियंडर यानी धनिया ठीक है और बिटामिन बीवन को देखते हैं बिटामिन बीवन इसे थाइमीन के नाम से जानते हैं बिटामिन बीवन को थाइमीन कहते हैं और यह किसकी कमी के कारण होता है और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है बैरी बैरी ठीक है कौन सा होता है बैरी बैरी जो पाचन तंत्र को प्ज़बेर कि उद्वी और इसका मुखक उसरोत क्या है कि राइस पालिशंग जो राइस पॉलिसिंग वाला तहा पत्ती कि वाली सब्जियां जितने भी और मचली अंड़े और मीट और बिटामिन B2, राइवफलेविन, इसका अननाम क्या है? राइवफलेविन के नाम से भी इसे जाना जाता है फोटोफोविया, तुचा का फटना, इसके कारण बिटामिन B2 के कारण फोटोफोविया, यानि तुचा का फटना रोग हो जाता है इसका मुक्त सुरोत क्या है मिल का पाउडर हो गया मचली वा डाले है यानि डालों में क्या हो प्रोटीन के मात्र अधिक पाय जाती डालों में और बिटामिन्स B3 नाइसीन के नाम से जानते हैं इसे निकोटीन अमले भी कहते हैं और अब पारे Algender समने रोग पहलागरा जीव पर काला घेरा नामक रोग हो जाता है यह यारदर रखेंगा कि यद्यु कौर्डा यह से पेलागरा वाजीव पर काला फ्रागरा बहूत इंपोर्टेंट है आपके लिए पहलागरा विटामिन B3 के कारण होता है विटामिन B3 ना भी आजाता है कि इसका दूसरा नाम क्या है नाइसीन या निकोटीन अमले के नाम से भी इसे जानते हैं और इसका मुक्सोत आप वही हो गया मांस हो गया मचली हो गई दूद हो गया अंडा हरी सब्जी यह हम दाले ठीक है और पांचों नमर में बिटामिन बी-5 इसे पेंटा थेनिक अमले के नाम से इसे जाना जाता है यह वसावा कार्बोहेडेट की उर्जा के दच उप्योग में सहायता करता है यह एड्रेनल हार्मोंस वालार रक्त कड़काओं के निरमार में सहायक होता है और मांस अंडावा दूद में इसकी मातरा पाए जाती है बिटामिन B6 इस नायू तंत्र को कमजोर करता है यह इस्ट भीट जर्म दाले में पाए जाती है यह जर्म लिखा है तो जो जैसे भीट है गहूं है उसको जर्मिनेट करके खाने पर बिटामिन B6 की जो कमी होती हो पूरती हो जाती है ठीक है अब बिटामिन B12 इसे कोवेला माइन भी कहत हैं इसको बहुत याद रखिएगा यह पूंचा जाता अक्तर बिटामिन B2 इसकी कमी करण रखते की कमी होना इससे इनेमिया रखते की कमी करण हो जाता है और यह लीवर मीट मचली वा अंडा में पाया जाता है बिटामिन C इसकॉर्बे कम लिके नाम से जाना चाहिए इसक जाना जाता है और यह बिटामिन D यानि इसे दी करण किसनाम से नम से जानते हैं कैलसी फिराइज इसकी कमी करण हटेकेटे टियों टेहरी मेरी होना पिजन चेस्ट बच्चों में आस्ट्रिया Love, achlerde मो मेलेशिया हो जाता है और इसका मुक्व स्रूत क्या है सुड़ की धूपी हम नाम से जानते हैं बांजपन उसपंन हो जाता है जिसके कषिए पैदा हो पाते हैं बच्चा पैदा करने में असमर्थ हो जाते ही ह। यह क्या होता ह। और विटामिन Une हैThe 가지 को से नाम से तचासे मंदी बिमारी यह को जातीं है और इसका मुक्सरोत तो इसमें कुछ दिया ही नहीं गया है विटामिन के फाइलो क्यूनान के नाम से जानते हैं रखतका ठका देरी से बनता है पूल गोवी लीवर सोयवीन में मनलब इसका स्रोथ है और फॉलिक एसेड है तो यह इसकी कमी करा अनेमिया रखती की कमी होना पा और चलिए कुछ हम क्रस्इ से सम्मन्द पर्मुक्ष करांधियों के बारे में देखते हैं जो आप के लिए बहुत ही महात्तों पूर हर एक एक्धाम में चाहाई एक एक्धाम में यह इसका और न कोई भी एक्धाम हो एक हर जगे इसका बहुत ही महाथ तरह करांतियों को चलिए देखते हैं पहला है रिवलीशन और स्वेद किरांति यानि हाइट रिवलीशन वाइट रिवलीशन मैंने कल भी नेक्ट नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाया था आपको तो दुग्ध उत्पादन से संब्देते और ब्लू डिवलीशन यानि न प्रोटीन करांति ये भी सुनिये प्रोटीन करांति दलहन उत्पादन से संब्देते और धूसर करांति ग्रे रिवलीशन और वर्वर्व उत्पादन से संब्देते गुलावी करांति पिंक रिवलीशन जींगा वा प्याज के उत्पादन से संब्देते सुनहरी करांति ग कोल क्रांती आलू के उत्पादन से संबन देता है रेड रिवल्यूशन टमाटर वा मांस उत्पादन से संबन देता है कि सिल्वर रिवल्यूशन रजट क्रांती पॉल्ट्री वा अंड़ उत्पादन से संबन देता है काली क्रांती ब्लैक रिवल्यूशन जेट्रोफा यानि से संबंदेत हैं और पिली किरांती यानि येलो विलिएशन तिलहन सौरज मुख्वी का सरसोंसे उतपाद सेुषेता है कभि तिलहन ना देके स हुब्ध fukh organ breaking jakie विर ये ये अ हैं ए यहां पर सूरज मुषि देगा ये सरसो देदेगा परभनी किरांती यानि परभनी किरांती भिंडी वइसका समंध है टों सेこれは किरांती इवर वर्यक्रांति जेक वाली किसमों के से उत्पादन से इसका समन्द है हम अब चलते हैं आगे नेक्स्ट टॉपिक पे कीटों का सूच में जीवों यानि मैक्रोप्स द्वारा जैविक नियंत्रा कीट नासी कीट नासी सूच में जीवों जैसे जिवाडू बिसाडू फपून सूतकमी इनके सत्य उत्पादन का प्रि सब्द Štand Hens ने trabajar ijh agesck 14 में सर प्रतम दिया Param eating microbial control जो microbial control है 1986 में इस सत lun से रहें सने दिया है और microbial control काम में आने वाली सूच में जवो निम्न लिखे थे जो मैक्रोप्स कर िक कंट्रोल है उसमें कौण कौण से ज्वों आते हैं तो पहला है よ एन्पिवी इन्पिवी, बैसले थुरिंगेंसिस, फफूंद है यह जैसे बवेरिया बेसियाना, जैसे क्या है बवेरिया बेसियाना, हिर सुटला, और वर्टी, सैलिम, वा मेटा, राइजियम, एन्ई, सॉल्पी, सफेद लट के भ्रंग के लिए उप्योगी है, और EPN ऐसे सूतकर्मी जो कीटों में ब्याधी पैदा करते हैं करके मारने का काम करते हैं वे निमेटोड एनोमा पैथोजिनिक नेमोटोड EPN कहलाते हैं इपी एन इपी एन का फ़र फ़र्म क्या है इंटोमो पैथोजेनिक नेमा तोड़ जैसे डीडी 136 यानि 136 मिक्सर ग्रीन ब्लैक कमांडो यह सूत कर्मी वह जिवानू का संयोजक है कीटों की नियंतर में इसके काम लेते हैं इसका काम लेते हैं कि कीत नियंटर के लिए महात्रपूर जृविक बायो एजेन्ट क्या है इसमें से पहला बायो आजेन्ट हम पढ़ते हैं प्रहुष ग्रामा का 6e इसको ऊहला करामा लाइक के नाम से बी तो आते हम जानते हैं ठीक है मैं ऑ companion है यह हैं लगा कोबुन हैं और यह अंब पर चीवी ऑग बहुत इंपोर्टेंट है यह याद रखेंगा लगा का ओर यह अंभी ओसे जो यह … सूस्फ में कीट है जो लैपसिजंब के हानी कारश किर्फाक जैसे का पास की लचेज चने की लटें गन्ना वा धान आदी के तना छेदक कीटों के अंडे में अपने अंडे देते हैं इसलिए इसे अंड पर पर जिवाब यानि एक पैरास्वाइड के नाम से जानते हैं यह बहुत याद रखी गया चीजे अच्छी है और इसकी विभिन प्रजाती है जो अलग-अलग फफलों के कीटों में प्रभावी हैं जैसे गन्ना व्मकापाज की कीटों के लिए ट्राइकोगरामा चिलोंसिस यहाँ पर चिलोंसिस है वक धान के तना छेदक के लिए ट्राइकोगरामा जैपोनिकम यानि यह लिखा धान के तना छेदक के लिए ट्राइकोग्रामा जैपोनिकम और यहाँ पर लिखा गन्ना इवम कपास की कीटों के लिए ट्राइकोग्रामा चिलोंसिस नामक जैविक कारक बायो एजेंट उपलब्ध है यह याद रखेगा अब लिखा है इसमें ट्राइकोग्रामा के कार्ड पर लगभग 16000 से लेके 20,000 पोसी कीटों के अंडे पर उतनी ही संक्या में परजीवी कीट उत्पन होते हैं धान का सलब कीट कोरसाइरा सेफोलीन का एक पोसी कीट है तथा इसके अंडो पर इस परजीवी कीट को पाला जाता है एक हेक्टेर में 100 इस्तानों पर ट्राइको कार्ड की स्ट्रिप लगाना चाहिए और ट्राइको कार्ड पोसी कीट के अंडों पर ट्राइकोग्रामा पर जीवी कीट के 16,000 से लेके 20,000 अंडों को एक कार्ड 15 इंटू 7.5 अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें धन्वाद